Hello student, welcome my YouTube channel learn and go. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एयर मोटर के बारे में। एयर मोटर को हम लोग न्यूमेटिक मोटर भी कह सकते हैं। तो चलिए हम समझते हैं कि एयर मोटर किसे कहते हैं, उसे यूज हम कहाँ करते हैं, उसका कंस्ट्रक्शन कैसे बना होता है, उसका वर्किंग वो काम कैसे करता है। तो चलिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि एयर मोटर किसे कहते हैं। एयर मोटर को हमने क्या बोला कि न्यूमेटिक मोटर भी इसे कहते हैं। न्यूमेटिक अर्थ यहाँ पर हो जाता है वायु चलित मोटर, मीन्स वायु प्रदान करने वाला मोटर। तो चलिए इसका डिफिनीशन हम समझते हैं। डिफिनीशन में क्या लिखी हुई क्या है कि a pneumatic motor, air motor means air motor is a type of motor. ये एक मोटर का टाइप है जी। ये क्या है, it is a mechanical device, ये एक तरह का मैकेनिकल डिवाइस है। इसके बाद लिखी हुई क्या है कि pneumatic motor generally convert the compress air energy to mechanical work through rotary motion. Means इसमें क्या बोल रही है कि जो मैके जो एक एयर मोटर है, मीन्स न्यूमेटिक मोटर है, वो जनरली क्या करती है, कन्वर्ट क्या करती है, कंप्रेस एयर को, जो कंप्रेस एयर एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट करती है। किसके थ्रू करती है, रोटरी मोशन के सहयोग। मीन्स रोटरी मोशन का कहने का मतलब है मीन्स मूवमेंट करके, मीन्स घूम के मोशन से क्रिएट करता है और वहाँ पे एक एयर को उत्पन्न करता है। इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे एयर मोटर कहेंगे, मीन्स न्यूमेटिक मोटर कहेंगे। यहाँ पे इस पर लिखी हुई क्या है कि इसका यूज हम कहाँ करते हैं, इसका यूज की हम बात करते हैं तो लिखी air motor are use to produce continuously rotary power. Means ये कंटिन्यूस क्या करती है, रोटरी पावर को प्रोड्यूस करती है। मीन्स ये जो घूमने की शक्ति है इसे उत्पन्न करते रहती है। फ्रॉम है किसके सहयोग से, मीन्स कंप्रेस एयर सिस्टम के सहयोग से। मीन्स जो कंप्रेस एयर मीन्स बाहर का जो एयर है उसे लेने के बाद ये कंटिन्यूसली रोटरी पावर को कन्वर्ट करती है। रोटरी पावर हमें क्या देती है, एयर देती है। मीन्स एक हाई प्रेशर एयर मिलती है। मीन्स इसका कहने का मतलब है कि एक ऐसा डिवाइस है एयर मोटर जो घूम के एक लो प्रेशर एयर को लेने के बाद, एक लो प्रेशर एयर को लेने के बाद हमें एक हाई प्रेशर एयर को देता है। उसी चीज़ को हम लोग एयर मोटर कहेंगे, मीन्स न्यूमेटिक मोटर कहेंगे। अगर हम इसका नोट्स की बात करते हैं, इसका मेन मेन नोट्स क्या है कि ये क्या करते हैं, जो वर्क करता है वो किसके बेसिस पे करता है, रोटरी मोशन पे वर्क करता है। उसके बाद ये क्या बहुत ही लाइटर वेट होता है, इसका जो वेट होता है काफ़ी लाइटर होता है, इसे कहीं भी कैरी करके आसानी से ले जा सकते हैं। जो लाइटर प्रोडक्ट होता है उस चीज़ में इस एयर मोटर का यूज करते हैं। जो इसका स्पीड होता है वो आपको कम से कम तीन हज़ार आर पी एम से दस हज़ार आर पी एम तक होती है। मीन्स इतनी स्पीड तक ये घूम सकती है। और इसका नॉर्मली इसका यूज की अगर बात करते हैं, हेयर ड्रायर में इस चीज़ का यूज किया जाता है। वहाँ पे देख सकते हैं आप हेयर ड्रायर में कि बाल को सुखाने के लिए उसमें एक मोटर लगी होती है, वहाँ पे जो मोटर का यूज करता है वहाँ पे एयर मोटर का यूज किया जाता है। और भी नई नई जो भी प्रोडक्ट है उसमें भी यूज होता है और कहीं कहीं इंडस्ट्री में भी इस चीज़ का यूज किया जाता है। अब हम समझते हैं कि एयर मोटर का टाइप कितने होते हैं, जो टाइप लिखी हुई है कि टाइप ऑफ एयर मोटर। तो सबसे पहले इसकी जो टाइप में आती है वो आती है वेन मोटर। वेन मोटर का भी यही वर्क होता है, मीन्स वो भी एयर लो प्रेशर एयर को लेने के बाद हाई प्रेशर एयर देता है। उसके बाद जियो रोटर मोटर को भी इसका सेकंड टाइप है। उस पर टरबाइन मोटर, टरबाइन मोटर हो गई। फिर चौथा इसका टाइप हो गई पिस्टन टाइप मोटर, मीन्स ये भी ये सब टाइप इसके एयर मोटर का टाइप है। अब हम इसका कंस्ट्रक्शन की ओर दौड़ते हैं। इसका जो कंस्ट्रक्शन है कि किस तरह से ये आखिर में बना होता है, कौन-कौन पार्ट से मिलके बना होता है। तो चलिए इसका कंस्ट्रक्शन समझते हैं। तो आपके सामने ये कुछ फिगर नज़र आ रही है। तो ये फिगर क्या है, ये मेरा एयर मोटर का फिगर है। तो चलिए हम इसका नॉमेनक्लेचर समझते हैं। जो सबसे पहले आपको जो ब्लैक रंग की पाथ है इसे नज़र आ रही है आपको सर्कुलर पाथ में, तो इस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेटर बोलते हैं। स्टेटर बोलने का मतलब एक तरह का क्या केसिंग है, जो एयर टाइट केसिंग होता है और पूरी तरह से अच्छी तरह से ये अच्छे मटेरियल से बनता है और तो अब काफ़ी ये मजबूत, इसका जो केसिंग होती है बहुत ही मजबूत होती है। जो सबसे ऊपर में जो ऊपर वाला ये भाग है, ये जो नज़र आ रही है आपके सामने, इस चीज़ को एयर इनलेट पोर्ट बोलेंगे। मीन्स यहाँ से एयर को लेने वाला पोर्ट है, मीन्स ये इस चीज़ को एयर इनलेट पोर्ट बोलेंगे। और इसके बाद जस्ट इसके बगल में यहाँ पे एयर आउटलेट पोर्ट है, मीन्स यहाँ के इस चीज़ को एयर आउटलेट पोर्ट बोलेंगे, मीन्स यहाँ से एयर को निकालने में सहयोग करती है। इसके अगर इंटरनल पार्ट के हम बात करें, बात करेंगे तो इंटरनल पार्ट इसकी क्या है, तो सबसे पहले जो इसकी जो इंटरनल पार्ट है, जो मेन जो इसका वर्किंग पार्ट है, ये मेरा क्या है, रोटर है। ये एक तरह का क्या है, इसी का बेसिक है, इस चीज़ के रोटर बोलते हैं। मीन्स इसी में अटैच होती है हमारे जितनी वेन है और जो भी स्प्रिंग लगे हुए हैं, और यही जो घूमता है तो इसके साथ जो वे, वेन घूमती है तो हमें एयर को मिलता है। देखिए किस तरह से, जैसे कि इसके बाद ये मेरा क्या रोटर हो गया। उसके बाद ये जो हरे रंग की नज़र आ रही है, हरे रंग की, इस चीज़ को हम लोग एडजस्टेबल वेन बोलेंगे। एडजस्टेबल वेन इस चीज़ को बोलेंगे। ये स, ये देख सकते हैं कितने सारे इसके वेन लगे हुए हैं। एडजस्टेबल वेन कहने का मतलब है क्या कि ये एडजस्ट करती है, मीन्स यहाँ पे एक स्प्रिंग लगी हुई है, यहाँ पे इस चीज़ को जो रेड रंग की नज़र आ रही है, इस चीज़ को हम लोग स्प्रिंग बोलेंगे। ये मेरा स्प्रिंग है, ये मेरा स्प्रिंग होगी। तो ये स्प्रिंग सिकुड़ती रहती है। देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ ज़्यादा मतलब उभरी हुई है, यहाँ पे सिकुड़ी हुई है। स्प्रिंग का वर्किंग में डिस्कस करेंगे आखिर में किस तरह से ये आखिर में स्प्रिंग सिकुड़ती है और फैलती है। तो चलिए अब हम इसका वर्किंग की ओर फाइनली बढ़ते हैं, इसका वर्किंग किस तरह से वर्क करता है। तो देखिए सबसे पहले क्या होती है कि ये जैसे कि मेरा ये क्या है, एयर मोटर है, इसके बाद इनलेट पोर्ट है, ये मेरा इनलेट पोर्ट है, मीन्स एयर को यहाँ से लेती है। तो क्या होती है, जैसे ही हम इसका जो स्विच ऑन करते हैं तो जो मेरा रोटर है, ये जो रोटर ये घूमना स्टार्ट कर देती है। ये जैसे ही घूमना स्टार्ट करेगी तो रोटर मेरा यहाँ से क्या रोटेशन करने लगी, मीन्स घूमना स्टार्ट कर देगी। जैसे ही रोटर यहाँ से घूमेगी तो ये मेरा क्या है, एडजस्टेबल वेन है। एडजस्टेबल वेन क्या करती है ये कि इसका काम एडजस्ट करना का मतलब है कि जो इसका अंदर का जो इंटरनल पाथ है, देख सकते हैं ये सर्कुलर पार्ट जिसे कैम बोलते हैं, ये क्या है, ये पूरी तरह से इसमें सटी हुई, देख सकते हैं सारे में सटी हुई है, मीन्स पूरी तरह से ये टाइट है, मीन्स एयर टाइट है, मीन्स पूरी तरह से ये सटी हुई है इसकी अंदर की जो भाग है इंटरनल पार्ट में। और उसके बाद स्प्रिंग यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर क्या फुली हुई है, मीन्स फैली हुई है।
और यहाँ पे सिकुड़ी हुई है। इसका मतलब है कि ये जो रोटर है थोड़ी सी अप में इसकी लगी हुई, मीन्स ऊपर में लगी हुई है, और इसका अप में लगने के कारण है कि यहाँ से जो एयर लेती है और यहाँ से हाई प्रेशर एयर को कन्वर्ट करने के लिए इस टाइप में इसे मैकेनिज्म को बैठाया गया है। इसके बाद क्या करती है कि ये जैसे ही ये जैसे ही ये नीचे की ओर आती है तो स्प्रिंग मेरा यहाँ पे सिकुड़ी हुई से उभर जाती है, मीन्स फैल जाती है, फैल जाती है। और जैसे ही ऊपर की ओर जाती है, जैसे ऊपर की ओर जाती है, देखते हैं सिकुड़ गई है, मीन्स ये क्या कर, काम करती है कि यहाँ पे जो एरिया है कम है, एरिया यहाँ पर कम होने के कारण यहाँ पर जो मेरे वहाँ यहाँ से जब आती है वेन तो अंदर में इसे अंदर की ओर से सिकुड़ देती है, मीन्स जो वेन तो वैसे ही रहती है, पंखी वैसे ही रहेगी, लेकिन यहाँ पे स्प्रिंग इसे सिकुड़ जाएगी और यहाँ पे टाइट हो जाती है, मीन्स टाइट रहती है। और पूरी तरह से एरिया को कवर की हुई रहती है, जो सर्कुलर पाथ जो एरिया है उसे पूरी तरह से कवर करने के लिए ये एडजस्टेबल वेन का यूज किया गया और स्प्रिंग का यूज किया गया है। तो अब चलिए हम इसका थोड़ा सा समझते हैं कि किस तरह से ये एयर को अंदर लेती है। तो ये घूमना स्टार्ट कर दी, जैसे ये घूमना स्टार्ट करती है आप देख सकते हैं कि किस तरह से आपके सामने घूमने रही है। तो ये बिल्कुल इसी तरह से रोटेशन करने लगती है। ये जैसे ही घूमने लगेगी अब क्या होगी कि जैसे ही घूमने लगेगी तो ये जो एयर है हमारा, ये जो यहाँ से जो एयर इनलेट पोर्ट है, यहाँ से एयर की ओर अंदर की ओर खींचेगी, जो एटमॉस्फेयर में एयर है उसे अंदर की ओर खींचेगी। और खींचने के बाद ये वेन के सहयोग से जो इसका वेन है ये, ये एयर को यहाँ से पुश करेगी, मीन्स यहाँ से फोर्स लगाते हुए ठेलते हुए यहाँ से एयर को लेगी और जैसे ही ज़्यादा ज़्यादा एयर को यहाँ पर भरते हुए ले ली, मीन्स यहाँ पे ज़्यादा एरिया, जहाँ ज़्यादा एरिया आ जाती है तो यहाँ पे ज़्यादा एयर ले लेती है, यहाँ से एयर थोड़ी थोड़ी ले ली है और यहाँ पे एयर को पूरी तरह से भर ली है, मीन्स यहाँ पे एरिया ज़्यादा होने के कारण पूरा एरिया यहाँ पे एयर भर गई। और ये अचानक यहाँ से जो एयर आउटलेट पोर्ट है यहाँ से पूरी प्रेशर के साथ ज़्यादा एयर को यहाँ से निकालती है और हाई वेलोसिटी के साथ यहाँ से एयर हमारा निकलेगी, मीन्स प्रेशर के साथ निकलेगी। जैसे कि हेयर ड्रायर में हम देख सकते हैं कि किस तरह से उसमें हाई प्रेशर से एयर निकलती है। जितनी हमें एयर को बढ़ानी है यहाँ पे एडजस्टेबल स्विच भी लगी होती है, आप उससे एडजस्टेबल स्विच लगाने के बाद उसकी आरपीएम को और भी स्पीड कर सकते हैं और यहाँ से एयर को और भी वेलोसिटी के साथ और, और भी प्रेशर के साथ निकाल सकते हैं। तो कुछ ऐसा ये वर्क करता है। मीन्स यहाँ से इनलेट पोर्ट से लेने के बाद एयर को इसे घुमाते हुए वेन के सहयोग से इसे पुल के कर, करते हुए मीन्स ठेलते हुए फोर्स लगाते हुए बाहर की ओर यहाँ से निकालेगी और यहाँ से जो भी एयर निकलेगी हाई वेलोसिटी के साथ यहाँ से निकलेगी एयर। तो ये मेरा एयर मोटर या, या pneumatic मोटर कुछ ऐसा वर्क करता है। ये मीन्स घूमते हुए एयर को इस तरह से निकालता है। रोटर इसका मेन महत्व होता है, ये रोटर ही मेन इसका होता है जिसमें हमारा वेन लगी होती है और ये स्प्रिंग लगी होती है, यही पूरी तरह से घुमा के रखती है और ये पूरी तरह से मेन इसका प्रिंसिपल का वर्क करती है तो हमारा रोटर मोशन पे वर्क करती है। तो ये कुछ ऐसा काम करती है, घुमाते हुए यहाँ से एयर को इस सबसे निकालती है। तो मुझे आशा है कि आप एयर मोटर बढ़िया तरह से समझ चुके हैं। तो वीडियो देखने के लिए thank you, और चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।